नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। जब घर में पैसों की तंगी होने लगे तो बस करना ये एक काम बड़े बड़े करोड़पति के धन का राज है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि ऐसे कौन से आसान से कुछ उपाय हैं जिन्हें आप अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपना सकते हैं और बरकत पा सकते हैं। दोस्तों, ऐसा कौन है जो माता लक्ष्मी की कृपा ना पाना चाहता हो? अगर आप भी माता रानी का आशीर्वाद चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें जय माँ लक्ष्मी, जय माता दी। दोस्तों, माता लक्ष्मी के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है, साथ ही इस वीडियो को दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, हर इंसान अपने जीवन में बहुत सारा धन कमाना चाहता है, क्योंकि धन के बिना जीवन संभव नहीं है। धन के बिना आप सुख सुविधाओं वाला सामान नहीं खरीद सकते। दरअसल बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो धन तो बहुत कमाते हैं, लेकिन इनके पास किसी कारण से धन टिकता नहीं है, जिसकी वजह से वो काफ़ी परेशान रहते हैं। ऐसे में आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे उपाय बताएंगे जिसे आपको रविवार के दिन करना है, क्योंकि रविवार के दिन सूर्यदेव का दिन है और सूर्यदेव को सुख समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। अगर आप अपने घर में सुख समृद्धि चाहते हैं तो रविवार के दिन रात को सोते समय अपने सिरहाने तक, यानी कि सिरहाने के पास एक गिलास पानी में थोड़ा सा दूध डालकर सोइए। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि इसे ऐसी जगह रखें कि रात को सोते समय आपको हाथ से लगकर गिर ना जाए। अब सुबह उठें और स्नान करने के बाद इसे बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दें। ऐसा करने से आपके घर में धन टिकने लगेगा और आपके मन को शांति का एहसास होगा। अगर आपका कोई भी काम नहीं बन पा रहा, यानी कि आपके काम में किसी भी तरह की कोई अड़चने आ रही है, तो रविवार के दिन काले कुत्ते को रोटी खिलाएं या फिर काली चिड़िया को दाना डालिए। ऐसा करने से आपके जीवन में आने वाली सभी रुकावटें दूर हो जाएगी। ऐसा माना जाता है कि रविवार के दिन काले तिल या फिर काली उड़द का दान करने से जीवन में आ रही सभी समस्याओं का अंत हो सकता है। इसके साथ ही साथ आपके ऊपर शनिदेव की कृपा भी बनी रहती है। रविवार के दिन सुबह जल्दी उठें और फिर सूर्यदेव को जल दें। जल देते समय जलधारा में से सूर्य के दर्शन करें। ऐसा करने से आंखों की ज्योति बढ़ती है, आप बीमारियों से बचे रहते हैं। आपके घर परिवार में जो सदस्य हैं उसके आसपास भी वो बीमारियां नहीं भटकती। इसके अलावा आप जल चढ़ाते समय सूर्य मंत्र ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करते रहें।
इससे भगवान सूर्यदेव के साथ साथ माता लक्ष्मी कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, रविवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे चौमुखी दीपक घी का जलाइए। चौमुखा दीपक मतलब जिस दीपक को आप चारों तरफ़ से जला सकते हैं, इसके, इससे व्यापार में वृद्धि होती है। इसके साथ ही घर में धन आने के कई रास्ते बनते हैं। इतना ही नहीं, घर में सभी प्रकार की समस्याएँ भी दूर हो जाती है। दोस्तों, आप पैसे खूब कमाते हैं, लेकिन वो पैसा घर में नहीं टिकता, व्यर्थ के कामों में खर्च हो जाता है। तो ऐसे में आप ये उपाय करें ताकि माता लक्ष्मी कृपा बनी रहे। किसी भी शुभ मुहूर्त पर सुबह जल्दी उठकर लाल रेशम का कपड़ा लें और उसमें अखंडित 21 चावल दाने बाँध दें। इसके बाद लक्ष्मी जी की पूजा करें और पूजा में कपड़े में बंधे चावल को रखें। पूजा के बाद माता रानी से अपनी मनोकामना मांगें और चावल की पोटली को अपने पर्स या तिजोरी पे रख दें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक समस्याएँ दूर होगी। धन प्राप्ति के लिए आप रोज रोजाना सुबह जल्दी उठें और उठकर आप दोनों हाथों की हथेलियों को देखकर देवी लक्ष्मी जी का स्मरण करें। इससे माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु और माता सरस्वती भी आपसे प्रसन्न होंगे। सुबह उठकर सबसे पहले घर की गृहिणी अगर एक लोटा पानी भरकर मुख्य द्वार पर डालती हैं तो घर में माता लक्ष्मी के आने के रास्ते खुल जाते हैं। घर में पैसा रखने वाली अलमारी का मुंह उत्तर दिशा की तरफ रखें। ऐसा करने से घर में लक्ष्मी बढ़ती है। घर की गृहिणी ही घर की लक्ष्मी होती है। कभी भी उसका अपमान ना करें, हमेशा सम्मान दें। अपने माता पिता को अपनी आय में से एक निर्धारित हिस्सा महीने में जरूर दें। रात को सोने से पहले अपने पास रखे नोटों की गिनती करके सोएं ताकि माता लक्ष्मी कृपा सदैव बनी रहे। और विनती करें कि हे धन, तुम मेरे पास आओ, जो रास्ता तुम्हें सही लगे तुम मेरे पास आओ, उसी रास्ते से आओ। धन तुम तीन गुना बढ़कर आओ, बिना किसी को नुकसान पहुंचाए मेरे पास आओ, हम तुम्हें स्वीकार करने को तैयार हैं। इस बात का ध्यान रखें कि नोटों की गिनती कभी भी उंगलियों पर थूक लगाकर नहीं करनी चाहिए। कभी भी सूर्यास्त के बाद घर में झाड़ू ना लगाएं। सूर्यास्त के बाद कभी भी किसी को दूध, दही या प्याज ना दें। किसी भी बाहरी व्यक्ति को आपको सूर्यास्त के बाद नहीं देनी चाहिए, इससे आपकी बरकत खत्म हो जाती है। तो आप ये गलती भूलकर भी ना करें। घर में झाड़ू साफ किसी सुनिश्चित स्थान पर ही रखें। ऐसे ही इधर उधर झाड़ू आपको नहीं रखनी चाहिए। झाड़ू को हमेशा लिटा करके रखा जाता है, उसे ना तो खड़ा करके रखा जाता है और ना ही उसे पैर लगाया जाता है, क्योंकि उसे माता लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। अगर आप इसका अनादर करते हैं तो माँ लक्ष्मी आपके घर से रूठ कर जा सकती हैं। दोस्तों, अगर झाड़ू को आप दूसरे झाड़ू के साथ सटा करके रखते हैं तो इससे घर में क्लेश की स्थिति बनी रहती है। जहाँ गंदगी रहती है वहाँ माता लक्ष्मी का निवास नहीं होता।
अंत अतः घर के आसपास आप किसी भी तरह की गंदगी जमा ना होने दें। साफ़ सफ़ाई का विशेष ख्याल रखें। घर में कहीं पर भी कूड़ा कचरा जमा ना होने दें। घर में जिस चीज़ का आप इस्तेमाल कर नहीं कर रहे हैं, उस चीज़ को घर से आप बाहर निकाल दीजिए। अगर कोई गंदगी चीज़ पड़ी है और इस्तेमाल करने योग्य नहीं है तो बाहर कर दीजिए, क्योंकि ये घर में नकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करती है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और यदि पहली बार आए चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा और कमेंट में लिखिएगा, जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी।